Hello friends, welcome in my channel Potli Anita Ki. ये मेरे पास है अर्जुन पाउडर, देसी दवाई वालों से पिसवा के लेती हूँ, बिल्कुल बारीक पाउडर है ये। और इसके साथ ही ये है दालचीनी और ये है कुछ काली मिर्च और ये है देसी खांड। तो आज हम अर्जुन का प्रयोग करेंगे एक चाय के रूप में। तो ये मैं अपना गैस स्टोव ऑन कर रही हूँ और इस पे रख रही हूँ ये पैन, इसमें मैं डाल रही हूँ ये एक कप पानी।
इसको हम सुबह डेली बिना चाय की पत्ती डाले बना के पीते हैं। खाली पेट पीने से हमारी आ, ये कोलेस्ट्रॉल की रीडिंग नॉर्मल कर देती है L D L P V L D L को ये रिड्यूस करती है, जो कि एक गंदे वाला कोलेस्ट्रॉल होता है। चलते समय अगर सांस चढ़ता हो तो वो भी इससे ठीक हो जाता है। अब हमारे पानी के अंदर उबाल आने वाला है तो इसके अंदर अब हम डाल देंगे आधा चम्मच अर्जुन की छाल का पाउडर और फिर इसको खूब अच्छे से उबालना है। जितना उबालोगे उतना ही ये अच्छा इसका हमें इफ़ेक्ट मिलेगा और ये हमारी एसिडिटी को भी दूर करती है, जो रक्त पित्त होता है। और इसके अंदर अब हम डाल रहे हैं दालचीनी पाउडर। जितना हमने अर्जुन डाला था उससे आधी मात्रा में मैं इसमें दालचीनी पाउडर डाल देती हूँ और थोड़ बिल्कुल ही कम मात्रा में आ, काली मिर्च का पाउडर भी इसमें हम डाल देंगे। तो ये एक इतना अच्छा कम्बिनेशन बन जाता है आ, कि ये हमारे हृदय रोगों में बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है। और इसके अंदर अभी हम डालेंगे एक कप दूध। जितना पानी डाला था उतना ही हम इसमें डाल देंगे ये एक कप दूध। और इसको अब हम खूब अच्छे से उबालेंगे और जितना ज़्यादा ये उबलेगा उतना ही ये रिड्यूस होके ये दो कप हो गया, एक कप पानी एक कप दूध, तो ये रिड्यूस होकर एक कप रह जाएगा। तब ये हमारी चाय रेडी हो जाएगी। इसके बाद हम इसमें डाल देंगे आ, हमारी देसी खांड। तो ये चाय जब जितना इसके अंदर आपको बिना मलाई का दूध प्रयोग करना है आ, क्योंकि हमें कोलेस्ट्रॉल घटाना है तो इसमें मलाई वाला दूध ना डालें। जो इसमें दालचीनी डाली है वो हमारी हड्डियों को मजबूत करती है, टूटी हुई हड्डियाँ भी उससे जुड़ जाती हैं। ये मैग्नी इसके अंदर मैग्नीशियम, पोटाशियम और कैल्शियम से युक्त ये चाय हमारी रेडी हो जाएगी। अगर किसी की हड्डी टूटी हुई है या ट्राइग्लिसराइड और वीएलडीएल बढ़े हुए हैं तो आप उन, उस टाइम में इस चाय का प्रयोग दिन में तीन बार भी कर सकती हैं। आप इसका प्रयोग ज़रूर से ज़रूर करके देखिए, बहुत ज़्यादा अच्छा इस इसका इफ़ेक्ट मैंने देखा है, तभी मैं आपको इससे, इस आपसे ये शेयर कर रही हूँ। और ये अब हमारी चाय लगभग लगभग रेडी हो गई है, काफ़ी उबाल आ चुका है। अब हम इसको छान लेंगे। तो ये देखिए, ये हमने चाय को छान लिया है। तो ये हमारी एक कप चाय रेडी हो गई है। तो आप भी इसको पीजिए, इसका इफ़ेक्ट ज़रूर देखिए, इसका लाभ उठाइए और अगर आपको अच्छा लगे तो ये शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।